देखिए, दिल्ली की खबर पर अभी arvind kejriwal रिएक्ट कर रहे हैं, जरा उस ओर भी चले हम थोड़ा। दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला देते हुए अफसरों के ऊपर जो अधिकार है, अफसरों के कामकाज पर जो अख्तियार है, वो दिल्ली की चुनी हुई सरकार को दिया है। उनके लिए बहुत बड़ी खबर है ये। दिल्ली में अफसरों की ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार, अब ये कंट्रोवर्सी खत्म हो गई है और सुप्रीम कोर्ट ने इसके, इसके, इसका जो अख्तियार है वो दिल्ली की सरकार को दिया हुआ है। और इस पर arvind kejriwal ने ट्वीट किया कि अब दिल्ली में तेजी से विकास होगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत किया है arvind kejriwal ने, कहा जनतंत्र की जीत हुई है। arvind kejriwal खुश हैं इस फैसले से। उन्होंने लिखा है कि ये जनतंत्र की जीत है, अब जल्दी से हम दिल्ली का विकास करेंगे। सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने कहा कि पुलिस, पब्लिक ऑर्डर और जमीन से संबंधित शक्तियां ये पहले की तरह केंद्र के पास रहेंगी, लेकिन इसके अलावा बाकी जो मामले होंगे उनसे जुड़े हुए जितने भी आधिकारिक अधिकारी हैं और उनसे जुड़े हुए मामले, वो उन पर निर्णय जो है वो दिल्ली के और चुने हुए अधिकारी कर, चुने हुए प्रतिनिधि कर सकते हैं, दिल्ली के मंत्री वो कर सकते हैं। और ये बहुमत का फैसला है, यानी सभी पांचों जजों ने बहुमत से ये फैसला दिला दिया है। उन्होंने कहा कि चुनी हुई सरकार को ऐसी शक्तियां मिलनी चाहिए और अगर ऐसा नहीं होता तो ये संघीय ढांचे के लिए एक बड़ा नुकसान होगा। अधिकारी जो अपनी ड्यूटी के लिए तैनात हैं उन्हें अपने मंत्रियों की बात सुननी चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता तो ये सिस्टम के लिए एक बड़ी खोट साबित होगी। देवेंद्र पराशर है हमारे साथ। देवेंद्र, ये arvind kejriwal के लिए एक बड़ी जीत है और ये एक, एक ऐसी कमी थी जिसकी वो हर ये जो रोजाना सामने आती थी और जिसके बारे में वो रोज कम से कम शिकायत किया करते थे कि मेरे पास इतनी ताकत भी नहीं है कि मैं अपने अफसर से काम करा सकूं।
और बिल्कुल सौरभ इस स्तर को बार बार देते भी रहे हैं। उनका जो अपना काम करने का तरीका है, अभी तक के उनके ट्रैक रिकॉर्ड को देखें और उनके पैटर्न को देखें तो बहुत कुछ डिक्टेटिव अंदाज में काम करना चाहते हैं। मतलब वो जो चाहते हैं वैसा ही हो और इनकी पूरी कोशिश उनकी ये रहती है। और ऐसी स्थिति में अगर ट्रांसफ़र पोस्टिंग का अधिकार उनके पास नहीं होकर एलजी के पास हो तो समझा जा सकता है कि किसी चीज़ को मनवाने में उनको कितनी तकलीफ होती होगी अधिकारियों को, ख़ासतौर पे अपने हिसाब से चलाने में। कोर्ट का ये कहना था कि क्योंकि चुनी हुई सरकार है तो ऐसे में अधिकारी अगर मंत्री की बात ना सुने तो जाहिर तौर पे कोई भी सिस्टम ठीक तरीके से काम नहीं कर सकता। इसलिए क्योंकि एलजी जो है वो चुने हुए नहीं होते हैं, चुने हुए प्रतिनिधि नहीं होते, बल्कि नॉमिनेटेड होते हैं, तो ये अधिकार मंत्रियों के पास और चुनी हुई सरकार के पास ही होना चाहिए। हालांकि जब पार्लियामेंट में ये संशोधन किया गया था तो उसमें ये कहा गया था कि सरकार का मतलब एलजी, लेकिन आज कोर्ट ने यह साफ कर दिया कि जो एक्सेप्शन हैं, जैसे लैंड की बात कर लें, पुलिस की बात कर लें, लॉ एंड ऑर्डर की बात कर लें, इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेशन और सर्विसेज के जो पावर हैं वो मुख्यमंत्री में ही और मंत्रियों में निहित हैं। और उस लिहाज से निश्चित तौर पे arvind kejriwal के लिए एक बड़ी जीत कही जा सकती है। और आगे आने वाले दिनों में जिस प्रकार से वो कह रहे हैं कि विकास और तेज़ी से होगा, विकास के अलावा भी कई असर आप देखेंगे और ख़ासतौर पे दिल्ली के एलजी और मुख्यमंत्री के बीच जो तनातनी चल रही थी उसमें निश्चित तौर पे कमी आएगी, क्योंकि अब एलजी के अधिकार सीमित रहेंगे।
जी। मतलब दिल्ली की, आप दिल्ली का कोई भी अफसर होगा वो सीधे सीधे दिल्ली की सरकार को, दिल्ली के मंत्री को रिपोर्ट करेगा, एलजी को नहीं।
जी हाँ बिल्कुल, और वो इस बात के लिए डिपेंडेंट होगा कि अगर वो अपने मंत्री या मुख्यमंत्री को खुश नहीं करता है तो उसका झटका उन्हें लग सकता है, उसका झटका उन्हें मिल सकता है। निश्चित तौर पे बहुत सारे अधिकारियों से जब ऑफ रिकॉर्ड बातचीत होती है तो वो अधिकांश आपको ऐसे मिलेंगे जो इस बात को लेकर बहुत सहमत नहीं रहते कि ये अधिकार दिल्ली के मुख्यमंत्री के पास होना चाहिए। और उसके पीछे मुझे बड़ी वजह ये समझ में आती है कि arvind kejriwal का जो काम करने का डिक्टेटिव अंदाज होता है, जिसका जैसा कि दावा किया जाता है, जैसा ही कहा जाता है, बहुत सारे लोग आरोप लगाते हैं इस बात को लेके कि बहुत डिक्टेटिव अंदाज में काम करते हैं, शायद उसके चलते अधिकारियों के अंदर भी एक बहुत कंसर्न रहता था कि बेहतर है कि हमारा ट्रांसफ़र पोस्टिंग उनके हाथ में नहीं है। लेकिन अब सब कुछ उनके कंट्रोल में रहेगा, सब कुछ उनके कमांड में रहेगा और वहाँ पर निश्चित तौर पर देखने वाली बात होगी कि जिस विकास की बात वो कर रहे हैं वो आगे कौन सी रफ्तार पकड़ ले, पकड़ में आती है। लेकिन एलजी वर्सेज मुख्यमंत्री वो अब उस रूप में देखने को नहीं मिलेगा।
देखिए, दो अलग अलग बातें हैं वैसे देवेंद्र, ये अधिकारियों का ट्रांसफर पोस्टिंग एक बात है और दूसरा कि कुछ विषय की इन पर दिल्ली की सरकार को निर्णय लेने का ही अधिक, अधिकार नहीं है। एलजी कई बार ये कहते हैं कि जैसे वो घर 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 आपके एक इन्होंने स्कीम बीच में लाई थी कि हम आपके जो सरकारी कागज बनते हैं, जो भी प्रमाण पत्र बनते हैं, आपके घर पहुंचाएंगे।
हम्म। जी।
एलजी ने कहा आप ये नहीं कर सकते, आप ये पॉलिसी ला ही नहीं सकते।
जी।
तो वो उसमें अधिकारियों की बात नहीं है, वो तो ये कि आप कोई आ, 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 आप ऐसी कोई पॉलिसी बना ही नहीं सकते हैं।
जी।
तो ये दो अलग अलग बातें हैं, दो अलग अलग विषय हैं।
जी हाँ बिल्कुल, एडमिनिस्ट्रेशन और सर्विसेज की बात करते हैं, जैसे ये सारी चीज़ें सर्विसेज के अंतर्गत आती हैं और वहाँ पर निश्चित तौर पे उपराज्यपाल के तरफ से जिस प्रकार से व्यवधान एक तरह से कहा जा सकता है कि डालने की कोशिश की जाती थी arvind kejriwal के शब्दों में, उससे अब उन्हें राहत मिल जाएगी, उससे उन्हें अब मुक्ति मिल जाएगी। और एक चुनी हुई सरकार के पास ये अधिकार होने चाहिए। ये सिद्धांततः भी आप देखें तो बहुत आसान और सहज सी और स्वाभाविक सी बात लगती है, जिसको कोर्ट ने अपने जजमेंट में इस बात का जिक्र भी किया कि अगर वो चुनी हुई सरकार है तो ये अधिकार उसके पास ही रहना चाहिए।
ठीक है, तो दोनों बातें साफ हैं। अब ये पॉलिसी भी जो चाहे ला सकते हैं और अफसर भी इनके मातहत होंगे।
जी जी हाँ, निश्चित तौर पे ये दोनों ही दोनों अधिकार अब दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal के पास हैं, कुछ एक्सेप्शन छोड़ के, जिसके बारे में हम लोग बार बार बात कर रहे हैं।
बड़ा कोर्ट चले ठीक।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।